तो फाइनली भाई माइक्रोसॉफ्ट ने रीसेट दिस पीसी यहाँ पे Windows 11 में अपडेट में ऐड कर दिया है। मतलब अगर आप Windows 11 यूज कर रहे हो, इनसाइडर नहीं यार स्टेबल में भी ये फीचर आ चुका है। होगा क्या, अगर आपका पीसी स्लो चल रहा है, वायरस ने अटैक कर दिया या कुछ भी मालवेयर का ऐसा इन्फेक्शन इन्फेक्शन हो गया, तो फाइल्स डिलीट ना करे बिना एक परसेंट भी टच नहीं होगा, आपकी पूरी विंडोज री इंस्टॉल हो जाएगी, आपका डेटा तक नहीं उड़ेगा। ये काफी तमाम चीज है, मतलब लोग काफी सर्च करते हैं ना फैक्ट्री रीसेट करना है, डेटा ना जाए, लेकिन ये चीज करनी है डेटा ना उड़े, तो ये चीजें अब भाई सेट हो गई है। माइक्रोसॉफ्ट ने इनबिल्ट ये फीचर अनाउंस किया, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल चुका है, सेटिंग में आ चुका है, इवन करेंटली आपके पीसी में पड़ा हुआ है, बट आप लोग नजरअंदाज कर रहे हो। आओ एक बार लुक ऑन हो जाए। ठीक है दोस्तों, राइट now मैं अपने Windows 11 पे पहुंच गया हूँ। इसको जस्ट मैंने अभी यार लेटेस्ट इंस्टॉल मारा है आपको सिर्फ शो करने के लिए, और ये पीसी हम लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं। काफी ज्यादा ही अट्रैक्टिव पीसी है, पर मजा आ जाता है इसको देख के, बट मेन फंक्शनिंग तो यहाँ चल रही है। अब देखो यार, सबसे पहले क्या करना, आपके पास होनी चाहिए Windows 11। सेकेंडरी एक बार मैं आपको अगर इसका वर्जन दिखा दूं तो here you can notice by 23H2 इसके अंदर राइट now install है। Here you can see 23H2, साथ में बिल्ड भी आप देख सकते हो, ये काफी नया नहीं है, ये ओल्ड ही समझ लो। बाकी दोस्तों सबसे बेस्ट रहेगा कि आप विंडोज अपडेट में एक बार पहुंच जाना और चेक फॉर अपडेट कर लेना, है ना, तो इससे आपको पता चल जाएगा अगर कोई कोई अपडेट अपडेट अगर पड़ा होगा तो यहाँ से आप अपडेट कर सकते हो, ये सिंपल है। अब देखो यार मेजर चीज क्या है, ये टेस्ट के लिए बेसिकली होगा क्या, आपकी जो फाइल्स है, फाइल्स मतलब ये देख सकते हो यहाँ स्क्रीन पे आपको जो फाइल्स दिख रही है ये वाली फाइल हो गई, या फिर या मैं अपने फाइल मैनेजर में पहुंच गया हूँ और यहाँ पे भी आप देख सकते हो सी ड्राइव हो गया या कोई और ड्राइव हो आपके पास, उसमें जो फाइल्स रहेगी वो भी सेफ रहेगी यहाँ पे इस प्रोसेस के अंदर। हाँ, एक खतरनाक चीज मैं आपको बता दूं, लाइक अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंट्रोल पैनल, तो कंट्रोल पैनल में अनइंस्टॉल प्रोग्राम में जाऊंगा, तो ये जो प्रोग्राम है यहाँ पे आप देख सकते हो, थोड़ा जूम करता हूँ, यहाँ पे आपकी गेम्स भी हो सकती है, बहुत सारी चीजें हो सकती है, वो सब चीजें हट जाएंगी। तो आपको मतलब गेम को री इंस्टॉल करना पड़ेगा या आपने एडोब के कोई सॉफ्टवेयर डाल रहे हैं सबको री इंस्टॉल करना पड़ेगा, ये सब चीजें नहीं बैकअप हो पाएगी जैसा माइक्रोसॉफ्ट ने बताया। अब ये प्रोसेस करना कैसे है, ये बड़ा सिंपल है यार, आप पहले देख लो क्या क्या चीजें, मैं आपको बेस्ट प्रेफर करूंगा भाई बैकअप जरूर लेके चलना, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको जाना है, आपने सब कुछ अपडेट अपडेट कर रखा है, तो सिस्टम ऑप्शन में जाओगे ना, यहाँ थोड़ा सा स्क्रॉल करना है आपको और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा रिकवरी का, as you all know popular है काफी यार ये। रिकवरी में आप जाओगे तो ये अपडेट अपडेट करने के बाद एक ऑप्शन आपको दिखेगा रीसेट दिस पीसी, तो इस पे आप क्लिक कर देना। और दोस्तों स्टार्टिंग में ही अपने पास दो ऑप्शन आ जाते हैं, एक आ गया भाई कीप माई फाइल और एक आ गया रिमूव एवरीथिंग। कीप में आपका देख सकते हो सिर्फ फाइल्स बचेगी, जो आपकी पर्सनल फाइल हो गए, फोल्डर हो गए, ये सब बच जाएंगे। बट जो ऐप होगी लाइक गेम्स वेम्स आपने जो इंस्टॉल कर रखी है, जैसा मैंने दिखाया कंट्रोल पैनल में सॉफ्टवेयर डाल रखे है, वो सब हट जाएंगे, इवन सेटिंग्स भी हट जाएगी, तो ये चीज दिमाग में रखना। सेकंड है रिमूव एवरीथिंग, इसमें तो आप जानते हो सब कुछ ही हट जाएगा, ये ऑप्शन सबसे बेस्ट है रिमूव एवरीथिंग, बट इसके लिए आप अपनी फाइल्स का भी बैकअप ले लो तो बेस्ट रहेगा। तो इसको अगर एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है उसमें डाल के आप कर सकते हो, और इससे पीसीआर धमाधम फास्ट हो जाएगा रिमूव वाले से, हो तो इससे भी जाएगा वैसे, बस फाइल ही बचेगी ना। तो मैं कीप वाला करता हूँ, कीप माई फाइल्स कर दिया। इसके बाद दो ऑप्शन और आ गए अपने पास, एक क्लाउड डाउनलोड और एक लोकल री इंस्टॉल। ये तो सिंपल है भाई, क्लाउड वाला बेस्ट रहेगा, अगर आपके पास इंटरनेट है तो सफिशिएंट चार जीबी डेटा लगेगा। देखो लोकल के अंदर भी आपको आईएसओ तो डालनी पड़ेगी, तो इससे बेस्ट है क्लाउड वाला ही करो, चार जीबी के आसपास डेटा लगेगा। यहाँ देख सकते हो डाउनलोड एंड री इंस्टॉल विंडोज करेगा और डेटा अपना चार जीबी के आसपास जो लगने वाला है। नेक्स्ट कर देता हूँ, और अब ये थोड़ा सा टाइम लेगा इस प्रोसेस में। और लो दोस्तों इसने भी अपना आउटकम दिखा दिया क्या कुछ रहने वाला है, लाइक देख सकते हो change setting back to the default, ये सब आ गया, कीप योर पर्सनल फाइल रखेगा, डाउनलोड करेगा, और ये देख सकते हो remove all apps and program.
अगर इसमें जाके देखोगे तो ये सॉफ्टवेयर जो है ये लिस्ट भी बना के आपको डेस्कटॉप पे दे देगा क्या कुछ रिमूव हुआ है। तो ये है, तो ऐप वेब तो हट ही जाएंगे भाई, मेन चीज़ तो। अब यहाँ रीसेट कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले डाउनलोड करेगा, उसके बाद डिवाइस ऑटोमेटिकली करेगा। अब इसमें लगेगा थोड़ा बहुत टाइम, तो वेट करते हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे यार प्रोसेस तो हो गया है वो डाउनलोड वाला, और उसके बाद ऑटोमेटिकली देख सकते हो यहाँ अपडेट वाला जैसा आता नहीं है, यू कैन नोटिस, तो सेम टू सेम उसी तरीके का कुछ आने लग गया और यहाँ देख सकते हो बस इतना सा काम था, ठीक है, ओके है यार। ये वाले ऑप्शन टाइम लगा यार काफी, अराउंड आप मान सकते हो क्लाउड से डाउनलोड डाउनलोड में भी दस पंद्रह मिनट लग गए टोटल इस प्रोसेस तक आने में। दोस्तों प्रोसेस में तो काफी टाइम लग गया और अभी भी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, अराउंड आप मान सकते हो बीस पच्चीस मिनट लग गया। तो टाइम जरूर रखना भाई अगर ये चीज करने जा रहे हो, वरना बैंड बज जाएगी। और अब जाके इंस्टॉलेशन फेज में आया, सोच रहे हो काफी टाइम लगा यार, ठीक है दोस्तों। आफ्टर अ ग्रेट टाइम मतलब इन्वेस्ट करने में, और उसके बाद अब यहाँ पे फाइनली हो गया। अब मैं इसको ओपन करके देखता हूँ, बिल्कुल सेम है, देख सकते हो लॉगिन वॉगिन कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। और यह देख रहे हो मतलब कि पासवर्ड और सब सेम है और विंडोज री इंस्टॉल हुई है, तो आप सोच सकते हो सारी चीजें फिक्स हो जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम एरर होगा। और यहाँ आपकी नई नई विंडोज आ गई, देख रहे हो, यही बचा था भाई अब टाइम लेने को, ले ले भाई तू भी। और फाइनली भाई विंडोज ओपन हो गई है और same to same, nothing a big change, मतलब क्या ही होगा। यहाँ पे देख सकते हो सेम ये ड्राइवर वाला मैसेज पहले भी मेरे पास आ रहा था, अभी भी आ रहा है। साथ में यहाँ साइड में आप देख सकते हो सारे ऐप ए टू जेड जहां जहां छोड़ के गया था वहीं वहीं मिले हैं, देख रहे हो। बट एक चीज हमारी गायब हो गई होगी, मतलब फाइल्स आपकी सारी सेफ रहेगी, जितनी भी फाइल आपकी फाइल मैनेजर से लेकर कहीं पे भी कुछ भी पड़ा होगा ना, ए टू जेड कोई सी भी ड्राइव में कोई भी चीज आपकी पड़ी है वो नहीं हटने वाली, वो चीज भी यहाँ पे डन हो गई है। तो ये कुछ सीन था, काफी ठीक ही है, डिसेंट टाइप का है। दोस्तों ये कंप्लीटली सीन था। आप देखो ये ऑप्शन काफी अच्छा है यार, मैंने इसके ऊपर पहले भी पास्ट में पांच मंथ पहले बात करी थी, बट वो तब भाई स्टेबल में नहीं आया था, बट अब के टाइम पे ये सबके लिए अवेलेबल हो चुका है, स्टेबल हो इनसाइडर सब जगह पे है। अब देखो सबसे बेस्ट क्या है यार इसके अंदर, ये फीचर है तो भाई कुछ तो यूज होगा, तो देख ही लिया आपने, रीसेट दिस पीसी करके है। अब देखो यहाँ पे यार अगर आप एवरीथिंग क्लीन वाला करते हो तो सबसे बेस्ट है, वो एक तरीके से आप समझ सकते हो आपने विंडोज ही री इंस्टॉल कर दी, बट हाँ वहां पे आपका डेटा वेटा सब उड़ जाएगा, तो प्रेफर रहेगा कि आप डेटा जरूर बैकअप करो। मेरे हिसाब से आपको डेटा जरूर बैकअप करके पहले ही रख लेना, क्योंकि अगेन ये दोनों प्रोसेस आप करते हो कीप वाला भी, तो उसमें भी भाई अगर लाइट वाइट चली गई है ना, तो ये सब केसेस में क्या पता क्या हो जाए, इसलिए डेटा हमेशा बैकअप रखा करो जब भी विंडोज को करने जा रहे हो। बैकअप इन दी सेंस भाई जो जो इंपॉर्टेंट चीज है उनको अपने पास बैकअप पे पहले से इकट्ठा करके रखो। सेकेंडरी दोस्तों यहाँ पे जो कीप वाला ऑप्शन है वो भी काफी सही है, मतलब उसमें होगा कि आपकी फाइल्स तो सारी बच जाएगी। अब देखो आप लोग सोच रहे हो भाई गेम्स तो हमने जो इंस्टॉल करी है वो सब हट जाएगी, बट उसकी फाइल बची रह जाएगी, तो आप समझ रहे हो क्या करना है, आप गेम्स वापस से इंस्टॉल करने की जगह उसको वेरीफाई कर सकते हो। अगर आपने लीगल सोर्स से गेम डाउनलोड डाउनलोड करी होगी तो वहां वेरीफाई हो जाती है गेम। देखा जाए तो आपको गेम्स भी री इंस्टॉल नहीं करना पड़ा, बट हाँ कुछ ऐप्स कुछ सॉफ्टवेयर तो डालने पड़ेंगे वापस से, बाकी फाइल्स सबकी बची पड़ी रह जाएगी, तो फाइल्स रहेंगी तो काम आसान हो जाता है, कॉपी पेस्ट करके आप चीजें कर सकते हो। तो ये कुछ सीन था। बाकी एक बार अच्छे से पहले सोच लो दिमाग में और बैकअप जरूर कर लेना, फिर ये यूज कर सकते हो। और पीसी हाँ भाई बिल्कुल, अगर कोई एरर प्रॉब्लम आ रहा है, ब्लू स्क्रीन एरर आ रहा है, कुछ भी दिक्कतें चल रही है पीसी में, बिल्कुल सेट हो जाएगी, क्योंकि आपने विंडोज ही भाई री इंस्टॉल मार दी ना। वायरस वायरस या कुछ भी ऐसा इन्फेक्टेड हुआ है तो वो भी हट जाएगा। नॉट जस्ट दिस भाई, यहाँ पे अगर आपका पीसी स्लो चल रहा था तो आप यार विंडोज ही री इंस्टॉल कर रहे हो तो वो भी फास्ट हो जाएगा। ये डायरेक्टली सारे लिंक है, तो आराम से ये सारी चीजें भी हो जाएगी। बाकी ये कंप्लीटली सीन था। दोस्तों आपको ये फीचर काफी पसंद आया और बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।